नमस्कार दोस्तों, जैश्री राम, जैश्री हनुमान, स्वागत है आप सभी का, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आप सभी कैसे हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, दोस्तों कल शाम 5-31 बजे से आपके जीवन काल में बहुत जनकारी के लिए बता दें कि हनुमान जी से आपका दुख नहीं देखा गया है, और उन्होंने आज, के लिए आपके दुखों का अंत करने के लिए उन्होंने स्वयम ही गधा उठा लिया, दोस्त हनुमान ने आपके लिए उठाया है, गधा तो होने वाला है, बहुत बड जो कि धर्ती पर पहली बार ऐसा चमतकार आपको देखने को मिलेंगे। विद्यार्थी परीक्षा में कठिन मेहनत करने के बाद भी सफल नहीं हो पा रहे थे। कोई न कोई कमी आपके जीवन काल में रह जा रही थी। साथ ही परिवार में कलेश की स्थिती बनी थी। आपका मन अशांत रहता था तो दोस्तों अब इन सभी से आपको छुटकारा द तैयार हुए हैं। जी हाँ दोस्तों आपके दोस्तों आपने कभी किसी को दुखी नहीं किया है। आप नहीं चाहते हैं कि आपकी वजह से कोई व्यक्ति दुखी हो। चाहे उसका दिल, दुखे आप सभी का भला करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जब बोलोगी आपके मंजूरी का फायदा उठाने लग जाते हैं और आपको अपने बातों में उल जाते हैं। आपको लगता है कि वो आपके अपने हैं। लेकिन दोस्तों आपके जाते ही वो पिट पीछे आपकी बुराईया करना शुरू कर जाते हैं। क्योंकि दोस्तों आप उनसे ब को बता दें कि आज शाम 5.31 बजे से आपके जीवन में कुछ ऐसे परिवर्तन होंगे, आपके साथ पूरे घर में खुशियां ही खुशियां च्छा जाएंगी। तो दोस्तों, आये जानते हैं कि आपके जीवन काल में कौन सी परिवर्तन होने वाले हैं। हनुमान जी की कृपा से आपको क्या कुछ मिलने वाला है? आपके जीवन काल में कौन से बड़े चमतकार देखने को मिलेंगे? उसके साथ ही आपकी कौन सी बड़ी इच्छा भी पूरी हो सकती है? साथ ही पारिवारिक जीवन के लिए क्या कुछ खास रहने वाला है? प्रेम में आगे बने रहे अपने जीवनकास से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियों को प्राप्त करके ही जाय चीज कि आप तमन्ना कर रहे थे जो भी चीज आप पाना चाहते थे वो सभी इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहल जो भी भगवान श्री हनुमान के सक्चे भख्त इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो का एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें कमेंट बॉक्स में जैश्री राम, जैश्री हनुमान, पवन पुत्र हनुमान की जय जरूर लिखे हनुमान जी के आशीरवाद से आपकी सारी दुखों का अंत होगा हनुमान जी का क्रिपा आप पर सदैव बना रहेगा आप कठिन से कठिन बाधाओं का सामना करने के लिए तसपर तयार रहेंगे हनुमान जी आपको सही मार्ग दर्शन देंगे तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सुन्दर अनमोल ग्यान देखिए सी स्वर से लिया जो दिया इसी को दिया दोस्तों चुप रहने से बड़ा कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बड़ा कोई सजा नहीं किसी को बहस से जीतने के बजाए मन्द से पराजित करना चाहिए क्योंकि जो आपके साथ सदा बहस करने के लिए तसपर तयार है वो आपकी मांग को कभी सहन नहीं कर सकेगा बहतरीन जिन्दगी जीने के लिए आपको यह स्विकार करना बेहत जरूरी है कि सबको सब कुछ नहीं मिलता है जो भी मिलता है आपके लिए श्रेष्ठ ही मिलता है इसलिए दोस्तों आपको जो भी मिले उस खुशियों में खुश रहे आपको जो भी मिला है ईश्वर के दिल से आपको सब कुछ बढ़िया आपके हिसाब से मिला है आप कभी उदास मत हो ना कि आपको ये चीज नहीं मिला वो चीज नहीं मिला आपको जो भी मिला है श्रेष्ठ मिला है सबको वो चीज नहीं मिलेगा जो आपको आपके स्वर ने दिया है दोस्तों यदि आप मेरी बताए ग्यान की बात पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा साथ ही कमेंट बॉक्स में जैश्री राम जैश्री हनुमान लिखना बिलकुल भी मत बोलिएगा दोस्तों आप सभी को बता दें अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप किसी परेशानी से अकेले लड़ रहे हैं और कोई भी आपका साथ नहीं दे रहा है तो दोस्तों हनुमान जी की कृपा से आप पाएंगे कि आपके दोस्त वो परिजन आपकी हर तरह से मदद करने को तैयार है बस इतना ही नहीं मदद के लिए आप उन पर निर्भर भी रह सकते हैं वो आपकी मदद के लिए तसपर तैयार रहेंगे वहीं आप सही सलाह भी देंगे यदि आपको अपने जीवन काल से जुड़ी कोई समस्या है जिसमें आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आगे आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं ऐसे में आप उनकी सलाह को विशम परिस्थितियों से बाहर निकालने में आपको बहुत ही मदद मिलेंगे। उनको उनकी मदद के लिए धन्यवाद देना बिल्कुल भी न भूलें। क्योंकि दोस्तों, ये साक्षात हनुमान जी की कृपा से ही होने वाला है। आपकी मदद क के लिए हनुमान जी ने आपके लिए उन लोगों को भेजा है। उसके उपरांत दोस्तों, प्रेम जीवन में जी रहे लोग, यदि लंबे समय से दोनों के बीच मन मुटाव चल रहा था, तो आज हनुमान की कृपा से आज कोई न कोई हल जरूर निकल आएगा। जिस से न सिर्फ आपको बल्कि आपके पार्टनर को भी राहत मिलेंगे। इसके साथ ही आपको कुछ पुरानी बातों को भूल कर आगे बढ़ने की भी जरूरत है। यदि आप पुरानी बातों को लेकर चलेंगे, तो आप अपने जीवन में अपने रिष्टों को कभी आगे नहीं बढ़ा पाएंगे, अपनी नाराजगी को दूर करें, को खत्म करें, साथ ही दोस्तों आपको बता दें, यदि आपका किसी से कोई विवाद चल रहा था, तो आज कोई ना कोई हल भी निकलेगा, जीस से ना सिर्फ आपको, बलकि घर के हर एक सदस्य को राहत नहीं देगी, इ वहीं दोस्तों, घर के बच्चों को किसी भी तरह के गुस्से या नाराजगी से दूर रखें, क्योंकि दोस्तों बच्चे भगवान के रूप होते हैं, इसलिए उन्हें भी कुछ भी असब्द बोलने से बचें, वहीं आपकी खुशी के कारण बनेंगे, जी हाँ दोस्तो उसके उपरांत दोस्तों आप सभी को बता दें आज आपको, आपकी कंपनी, की ओर से कार्य के लिए कहीं दूर क्षेत्र में भेजा जा सकता है, आप शायद इस क्षेत्र को लेकर इस यात्रा को लेकर चिंतित भी होंगे, लेकिन चिंतित की कोई बात नहीं है, आप एक सित पुरे होते नजर आएंगे जिससे, आपका मन प्रसन्नता से भर जाएगा। आप जैसे बहुत चाहते हैं, उनका खयाल रखें, क्योंकि उनमें से कोई बीमार पढ़ सकता है। हो सकता है बिमारी बहुत छोटी लगे, मगर लापरवाही न बरतें, उन्हें आराम के लिए प्रोटसाहित करें और उनका भरपूर ध्यान रखें। उसके उपरांत दोस्तों आपको सलाह दी जाती है कि आप अपने क्रोध को वश में रखें, स्वभाव को सरल बनाएं, ताकि आप किसी भी तरह के वादविवाद। से बचें, जहां दोस्तों वाणी पर सैयम रखने से वातावरण को शांत रखने में आप सफल भी हो सकते हैं, किसी भी व्यापारिक से जुड़ी बातों को निर्णय लेने से पहले सोच समझ कर, निर्णय ले और अपने भ्रम को हो सके, तो दूर कीजिए जहां दोस्तों ख उता हुआ नजर आ रहा है, उसके उपरांत दोस्त और प्रेम जीवन में जी रहे लोग आज अपने साथी के, साथ एक अच्छा समय बिताने की योजना बना सकते हैं, और आपका साथी आपसे मिलने वाला भी है, और दोस्तों, जब तक आवश्यक न हो, तब तक आप अपन लाब कराते, हो साथ, ही विद्यार्थियों पर भी हनुमान जी की क्रपा बनी हुई है, विद्यार्थियों को आँ, पने प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता जरूर मिलेंगे, साथ ही आपके अध्यापक भी आपसे प्रसन रहेंगे, आपकी सराहना की जाएगी, उसके उ आपके काम आएंगी तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही यदि मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लायक अवश्य करें साथ ही अपने बारे में और महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को जरूर करें तो दोस्तों आप सभी का धन्यवाद आपका दिन शुब हो मंगल मैं हो